क्वेश्चन है, एक चक्रीय चतुर्भुज ABCD है जिसकी भुजाएं AB और AB और DC को आगे बढ़ाने पर E पर मिलता है, ठीक है, और AD और BC को आगे बढ़ाने पर F पर मिलता है। तो आपको बताना है कि यदि कोण AFB हमें बावन डिग्री दिया गया है, FBE हमें 102 डिग्री दिया गया है, तो BC का माप हमें बताना है, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन को करते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ से फिगर को ड्रॉ करते हैं। ये क्या है, एक सर्किल है और इसके अंदर हमें क्या बनाना है, quadrilateral बनाना है, ठीक है। थोड़ा इस तरीके से बनाना है कि सारे टर्म्स एंड कंडीशन जो यहाँ पर दे रखा है उसको सेटिस्फाई करे। तो इसने बोल रखा है कि ए बी और DC को आगे बढ़ाने पर E पर मिलते हैं। तो अगर मैं यहाँ से इसको ऐसे ड्रॉ करूँ और इसको मैं ऐसे ड्रॉ करूँ और फिर इसको देखो गड़बड़ हो गई लग रहा है कि इसको ऐसे ड्रॉ करता हूँ, इस थोड़ा सा इसको बना लेता हूँ फिर, और फिगर जो है परफेक्टली ड्रॉ हो चुका है, ठीक है। अब इसका नाम मैं कर नाम दे देता हूँ ए ए बी और ये रहा सी और ये रहा डी। ए बी और DC को आगे बढ़ाने पर E पर मिलता है, ठीक है, और DC और AB को आगे बढ़ाने पर ये मिलता है आपका F पर, ओके। अब देखिए, जब भी आपको इस तरीके से कुछ फिगर आपको दिखाई दे, जब भी आपको इस तरीके से आपको कुछ फिगर दिखाई दे, तो यहाँ पर एक चीज़ आपको याद रखना है। मैं यहाँ से पूरे कंसेप्ट आपको बता देता हूँ सबसे पहले कि कंसेप्ट यहाँ से क्या यूज होता है। दो कंसेप्ट यहाँ से यूज होते हैं। अगर मैं आपसे ये बोलूँ कि ये एंगल अल्फा है, ठीक है, ये एंगल अल्फा है, ये एंगल एक्स है और ये एंगल वाई है, तो जो ये एंगल होगा ना, ये आपका होगा एक्स माइनस अल्फा, और जो ये एंगल होगा वो होगा आपका क्या, वाई माइनस का अल्फा। सिंपल आपको याद रखना है कि अगर ये एंगल आपको निकालना होगा, यहाँ पर ये एंगल, तो इन दोनों का डिफरेंस लेंगे। अगर ये एंगल आपको निकालना होगा तो इन इन दोनों का डिफरेंस लेंगे, ठीक है, इन दोनों का डिफरेंस लेंगे। ये पहला कंसेप्ट है। देखो दूसरा कंसेप्ट इसमें क्या यूज होता है, मैं वो भी आपको बता देता हूँ। दूसरा कंसेप्ट आपको क्या यूज होता है यहाँ पर, कि अगर आपसे बोल दे कि ये एंगल आपको दिया रहे, ये एंगल, ठीक है, ये एंगल सपोज एक्स दिया रहे, ये एंगल आपको वाई दिया रहे, और आपसे पूछ दे कि भाई ये एंगल बता दो, तो इसके लिए डायरेक्ट जो कंसेप्ट यूज होता है वो है 90 माइनस का एक्स प्लस वाई अपॉन में टू। ये दो कंसेप्ट आपको क्या करना है, याद कर लेना है, ठीक है। इससे क्वेश्चन काफ़ी पूछे गए हैं, एसएससी के एग्जाम में भी पूछे गए हैं, सीजीएल में। चलिए अभी इस क्वेश्चन को करते हैं। यहाँ पर ए दिया है, यहाँ पर बी दिया है, यहाँ पर सी दिया है और यहाँ पर डी दिया है। ये जो आपका पॉइंट है ई है और ये आपका पॉइंट एफ है। क्वेश्चन में बोला गया है कि एंगल एंगल एफ हमें दिया गया है, ये एंगल हमें दिया गया है कितना, 52 डिग्री, एंगल बी हमें दिया गया है, ये एंगल दिया गया 102 डिग्री और हमसे पूछा है ये एंगल। तो मैंने आपको कंसेप्ट बताया है कि अगर ये एंगल अल्फा है, ये एंगल एक्स है और ये एंगल वाई है, तो हमें ये निकालना होगा। तो हमें क्या करते हैं कि एक्स माइनस का अल्फा करते हैं। तो अगर मैं आपसे ये बोलूँ कि अगर ये एंगल आपका बावन डिग्री है और ये 102 डिग्री है तो ये एंगल कितना हो जाएगा, आप इसको बता सकते हैं, बिल्कुल आसानी से बता सकते हैं, क्योंकि ये एक स्ट्रेट लाइन है और स्ट्रेट लाइन पे कोण कितना है, पूरे का पूरे कोण होता है 180 डिग्री का। अगर मैं आपसे ये बोलूँ कि इस ट्रायंगल को आप देखो, एफ ए बी ट्रायंगल को देखो, F B F A B triangle को देखोगे तो एंगल बी क्या है, इस ट्रायंगल का एक्सटीरियर एंगल है, इस ट्रायंगल क्या एक्सटीरियर एंगल एंगल है, यानी कि बाह्य कोण है। और आप सभी जानते हैं कि बाह्य कोण क्या होता है, दोनों अंतःकोण के योग के बराबर होता है। अगर ये बावन डिग्री है तो ये एंगल कितना हो जाएगा, यहाँ से बावन माइनस कर देंगे तो हो जाएगा कितना आपका पचास डिग्री। अगर ये पचास डिग्री है तो पूरे का पूरा ये कितना हो जाएगा आपका 130 डिग्री हो जाएगा, क्योंकि पूरे के पूरे लाइन पर एक जो एंगल होता है 180 का होता है। और यहाँ पर आप देखोगे कि ए बी सी और डी क्या है, चक्रीय चतुर्भुज है। और चक्रीय चतुर्भुज में क्या होता है कि आमने सामने की भुजाओं का जो योगफल होता है 180 डिग्री का होता है। अगर ये 130 डिग्री है तो मेरे भाई ये कितना होगा, आप हमें ये बताओ ये कितना होगा। अगर ये 130 डिग्री है तो ये कितना हो जाएगा आपका, ये एंगल कितना हो जाएगा, 50 डिग्री का हो जाएगा, आप सभी जानते हैं। अब आप हमें ये बताओ कि ये त्रिभुज का देखो, एफ डी और सी त्रिभुज में देखो, एंगल एफ कितना है बावन डिग्री है और एंगल सी कितना है पचास डिग्री है। त्रिभुज का तीनों कोण का योग कितना होता है 180 डिग्री होता है। तो अगर ये बावन है, ये पचास है, तो ये एंगल कितना होगा 78 डिग्री। और हमसे पूछा है ये एंगल, अभी मैंने आपको बताया इससे पहले कंसेप्ट में कि ये एंगल निकालने के लिए क्या करते हैं, इन दोनों का डिफरेंस लेते हैं। इन दोनों का डिफरेंस कितना है अट्ठाईस, तो ये एंगल कितना हो जाएगा अट्ठाईस डिग्री हो जाएगा। काफ़ी आसान क्वेश्चन। इस तरीके से इस क्वेश्चन को आप सोल्व कर पाएंगे। कंसेप्ट जो दोनों कंसेप्ट मैंने आपको समझा के रखा है, एक वो आपको याद रखना है, बस इस क्वेश्चन आपको सोल्व हो जाएगा।